अब बोल रही थी ना मिलने के लिए तो मैं सोच रहा था कि आज दे आ जाई है यहां पर मैं आपको लुकेशन बेश देता हूं अब भी बोल रहा था कि फ्यारों मिलनों को बोल रही है और बहुत सारी धंक्या भी दे रही है तो मुझे समझ में नहीं आरा क्या करना चाहिए और मेरे एक बार मिलने से अगर कोई किसी इंसान को खुशी मिलती है मुझे लगता है कि मिल लेना चाहिए मुझे और मुझे लगता है बहुत सारे लोगों ने भी कहा कि एक बार चांस देना चाहिए तो मिलके मुझे क्या होगा क्या नहीं मैं खुद इसलिए में नहीं मिलना चाहता था कि क्यूंकि अगर किसे प्यार करते हो उसके पास जाओ यह ना करें तो अजीव लगता है क्योंकि आपकी वज़य से कुछ होता है तो आपके उपर ही पड़ेगा तो मैंने सोचा कि चलो और आप लोगों ने भी कहा बहुत कुछ और मैंने भी अप्छा कि चलो मिल लेते और देखते क्या होता है मिलने के बाद आज तो मैं सोच रहा हूं कि मैं कॉल करूं और बुला लूँ यहां पर मिलने के वास्ते लेकिन ठोड़ा घबढ़ाट सी हो रही है कि क्या यह सही रहेगा यह गलत रहेगा मुझे यह भी समझ में नहीं आ रहा है बहुत सारे लोग यह भी बोल रहे हो न कि मतलब क्यूं तो भाई अगर ऐसा कोई इंसान दुनिया में जो प्यार नहीं करता होगा और में प्यार के उपर बहुत सारे अडवाइस दर देता हूं कि यह करो मोटिवेशनल करता हूं लेकिन जब खुद इंसान इस चीजह में फस जाता है न तो उसके पास कोई समझाने खुरा नहीं होता और ना कुछ उसको समझ हमें नहीं आता है अंटा मुअ अधिक बहुत ही अडिप्रेंद हो जी अम उस्ज़ को पने energy वह करते हैं और यह कि कि मेरे साथ ही पता है कि क्या धोगा हुआ है मेरे साथ या मझबूरिया को हो सकती है कोई कहरा कि धोखा हो सकता है लेकिन मेरा दिल कहता कि यार हो सकती है धोखाया जार टॉクhya यार ठोड़िये लेकिन अरč मेरा घवान बी एक चांस दे रहा हूं भार वाला Черफ दे रहा हैंगे भी और और मैं किसी भी लड़की को बैच ज़ाइन करता हूं चाहे मेरी इंस्ट्रे Hal अब दिया तो मैं उसे पलट कर दोखा नहीं देता हूं मैं बट यह थोड़ा अजीब था मुझे मौका देना इसलिए मैं मौका नहीं दे रहा था बटाप लोगों ने बहुत कुछ कहा और मैंने भी कुछ सोचा कि एक मेरी जार बहुत ंसान बहुत तकलिप स्वावों में और इतना जल्दी प्यार हो जाए over oggi लेकिन मिलकर ट्राइ करेंगे क्या होता है और क्या नहीं बहुत सारे लोग यह बोलेंगी कि क्या नहीं क्या नहीं वह वगेरा वगेरा लेकिन कोशिश करेंगे कि हम उसे दूरी बनाकर रखें और जब वह आएगी तो थोड़ा अलग मूड हो जाए मेरा हाला कि अभी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा कि अभी करू फोन ही आना करू और किesh थोड़ा आजीव लग रहे कि ए विलाना चाहिए एक नहीं बुलाना चाहिए अगर में बलाऊंगा उसका मतलब यह है कि कोई गलती कर देता है तो इसका अफसोस होता है अगर इन्सान जो गलती नहीं कर रहा होता है लेकिन जो गलती करके माफी मांगता त सका अलगी यह मतलब अलग रहता है मैं चलाला कि ओ इनसान किसी और और अगर मेरे जिन्दिगी में कोई आएगा भी न तो कि इसके बढ़कर सबकिया करें है छिसक्त बंढों कि अब भारा एंग तुव्य विस्व हुप्षस रहता है और मैं तर थो Risk कर ना होगा उसको तोलिए माता बिदा इजसत करना होगा देर्ड को समझना होगा मेरे दुख में शांत रहना होगा तो इतना कोई कर पाएगा तो मैं उसके लाइफ पार्टनर बनाने के लिए अभी लाइफ पार्टनर की जुरूत नहीं मुझे जैसे चल रहा है चलने देजिए और देखते क्या होगा बट कुछ अजीब लग रहा है कि उससे मिलना जो बहुत दिनों पहले छोड़ के चला गया था और उसकी आदों से भी तो उभरा था लेकिन गजीब अजीब लीला है बगवान जी की है न चले कुछ लेकिन आप लोगों को आप लोगों ने इस चेहरे पर मुसकान दी हाला कि यह मुसकान कभी जूटी होती है कभी सच्ची होत है और आप लोग के लिए इंट्रेटेन्मेंट करवानी के लिए हम कुछ भी कहते हैं देखे हमारी जो वीडियो सोती है न उस पर कुछ सीख मिलती है बहुत सारे लोग है अपने आप पर सोच लेते कि ऐसा होता है अरे भाई उस वीडियो में देखो कि आप आपके लिए क् इंसान क्या बोल रहा है वो सोचो कि कि किसके लिए बोल रही है इंसान को गलत मसंते हैं दिखते हैं कॉल करके बुलाने कोसिस करते हैं और बने रहे तक तक क्या बोलते हैं और बोलेंगे कि आजाओ अब अभी बात कर लेते हैं और जब बात ही करना है तो देर जागे बोलन हेलो हाँ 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 तो आप बोल रही थी न मिलने के लिए तो मैं सोच रहा था कि आज यह आ जाई है यहां पर मैं आपको लोकेशन बेश देता हूं अब भी बोल रहा था भी आभी आज आई आप किदर मैं आपको बेट करूँगा यह तर कितना तर में आज आएंगे आज क्यों नहीं आज मैं सोच रहा था कि आज ही बात कर ले जब बात ही करना है तो मैंने सोचा कि चलो बात कर लेते हैं वाज ही है यहां पर हम आपके इंतजार कर रहे हैं तब तक अभी टाइम भी है कल चलिए ठीक है कल फिर मिलते हैं नहीं ठीक है चले ठीक है मैं रखता हूं अभी फिर ठीक है ठीक है ठीक है कि यार हमने इतना देर सोच के यह डिशाइड किया कि हम बात कर लेते हैं कि उनका कुछ काम था और बोड़ी थी कल मिलेंगी और सब कुछ त्यारी करना होगा उनको हम तो जैसे भाई बैसे ही है और बड़ा आजजीब लगा मुझे हम ey logical गषित्ना हो रहां ये इतना भी हो जाए ऐस क्या हो रहा जाए कि समझ में नहीं है मेरा मूट खराब क्या कर हुआ जा है और को समय में यार बहुत दिमाग में खार रहा है कि बynूए का तो пойनी कि कंट्रोल है बस आप लोग बने रहें और देखते हैं क्या होता यार खल मिलेंगे और जो यहां पर बीच रहा है वो तो इससे बीच रहा है वही समझ सकता है बार रहा है रहा है वही समझी को यही है कर दो